तो दोस्तों, अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हो, आप एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हो, अगर आप किसी भी सोशल मीडिया पे कंटेंट क्रिएट करते हो, जैसे कि यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, तो आपके लिए एक बहुत बुरा न्यूज, बहुत बड़ा बुरा न्यूज है। आपको ये जानना जरूरी है। अभी गवर्नमेंट एक नया रूल ला रहा है। अब क्या होगा पता है, फ्रीडम ऑफ स्पीच जो होता है, जो हम लोग खुल के किसी भी मुद्दे पे बात करते हैं, चाहे किसी भी रिलेटेड हो, जैसे कोई फूड ब्लॉगर है फूड से रिलेटेड बता रहा है, कोई न्यूज से रिलेटेड कुछ बता रहा है, कोई करंट अफेयर से रिलेटेड बता रहा है, तो कुछ भी अगर आप बताते हो तो उसमें हमें फ्रीडम ऑफ स्पीच मिलता है, जिसमें हम लोग खुल के बात कर सकते हैं। लेकिन अब गवर्नमेंट एक नया रूल ला रहा है, सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ये चीज लागू होगा, सारे कंटेंट क्रिएटर के ऊपर में ये चीज लागू होगा। अब ये क्या नया रूल है और क्या बड़ा बैड न्यूज है उसके बारे में मैं क्लियर बताऊंगा। बने रहना वीडियो पे एंड तक, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अभी आप मेरे डायरी पे देख सकते हैं इतना सारा रूल आ रहा है, जिसके बारे में मैं डिटेल में अभी आप लोगों को बताता हूँ और ये जानना जरूरी है। और सुनिए कितना आप लोगों को दुख लगेगा ये सुन के। पहला चीज कि गवर्नमेंट एक नया बिल पास कर रहा है जिसका नाम होगा ब्रॉडकास्ट बिल। इसके बारे में आपको जानना जरूरी है दोस्तों, ये बहुत जल्द लागू हो जाएगा। ये ब्रॉडकास्ट बिल गवर्नमेंट ला रहा है नया, ये आखिर क्या है, ये किस प्रकार का बिल है दोस्तों, अभी इस पे चर्चा चल रही है, ठीक है, और ये जल्द लागू हो जाएगा। ब्रॉडकास्ट बिल का मतलब ये है दोस्तों कि ब्रॉडकास्ट बिल में आप गवर्नमेंट क्या करेगा कि अगर आप किसी भी करंट अफेयर्स के बारे में या फिर न्यूज रिलेटेड कोई वीडियो बनाते हैं, ठीक है, या फिर आप कोई फूड ब्लॉगिंग करते हैं, कुछ भी रिलेटेड अगर वीडियो बनाते हैं, तो भी आप इस बिल के अंडर में ही आएंगे। इस बिल में होगा ये कि दोस्तों अब आप लोग क्या है कि एक डिजिटल न्यूज ब्रॉडकास्टर बन गए। अब सब कोई क्या होगा, जो भी यूट्यूब पे, सोशल मीडिया पे, चाहे इंस्टाग्राम पे रील हो, फेसबुक वीडियो हो, कुछ भी हो, अब हर कोई क्या है कि डिजिटल न्यूज ब्रॉडकास्टर के अंतर्गत आ गए, ठीक है, एक आप लोगों को टैग मिल गया। अब हम लोग क्या बन गए, डिजिटल न्यूज ब्रॉडकास्टर। अब इसमें होगा क्या कि 2023 में दोस्तों ये रूल पहले भी एक बार आया था, ये बिल, जहां पर क्या हुआ था कि ओटीटी को और डिजिटल न्यूज को नहीं रखा। ओटीटी का मतलब होता है जैसे प्राइम वीडियो हो गया, नेटफ्लिक्स हो गया, ये सब ओटीटी हो गया। और बाकी डिजिटल न्यूज का मतलब हो गया यूट्यूब, सोशल मीडिया जितना भी है, इंस्टा, फेसबुक, वो सब 2023 में नहीं था। लेकिन अब 2024 का जो नया बिल आया है उसमें अब ओटीटी को भी डाल दिया है और डिजिटल मीडिया को भी डाल दिया है, डिजिटल न्यूज जो होता है, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, देखिए इसमें होगा ये, अब आपको गवर्नमेंट एक नया रूल ला रहा है। इसमें अगर आपका एक अच्छा खासा फैन बेस है, जैसे एक क्राइटेरिया होगा कि मान लीजिए कि अभी ये सब क्लियर नहीं हुआ है कि कितना होगा नहीं होगा, एक क्राइटेरिया होगा, मान लीजिए कि आपका 1 लाख अगर फॉलोवर है कोई भी सोशल मीडिया पे, तो आपको एक क्या होगा कि गवर्नमेंट से आपको एक पेपर बनवाना पड़ेगा, गवर्नमेंट से एक अप्रूवल आपको लेना पड़ेगा। क्या चीज़ का, ऑनलाइन शायद ये फॉर्म फिल होगा जहां पर आपको गवर्नमेंट को अपने बारे में डिटेल में आपको बताना पड़ेगा कि आपका चैनल का नाम क्या है, आपका चैनल का लिंक, आप किस प्रकार का वीडियो बनाते हैं, क्या करते हैं, आपका काम क्या है, वो चीज़ आपको गवर्नमेंट को पूरा डिस्क्लोज करना होगा, बताना पड़ेगा। अब गवर्नमेंट वहां से आपको अप्रूवल देगा, एक तरह से मान सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या होगा दोस्तों कि अभी तक जैसे कि आप लोग यूट्यूब पे जब वीडियो डालते हैं तो एक सेल्फ सर्टिफिकेशन होता है, जैसे हम बताते हैं कि यूट्यूब को टिक मारते हैं और बताते हैं कि हमारे वीडियो में कोई भी सेक्सुअल कंटेंट नहीं है, किसी प्रकार का हमने कम्युनिटी को गाइडलाइन को वायलेट नहीं किया है, तो उसी प्रकार का आपको अब गवर्नमेंट से भी एक सेल्फ सर्टिफिकेशन लेना होगा। जैसे किसी भी प्रकार का कंटेंट आप बनाओगे तो पहले गवर्नमेंट का साइट पे हो सकता है कि उसको अपलोड करना पड़े, फिर वहां से अप्रूवल मिलेगा, तब आप अपने सोशल मीडिया पर अपलोड करोगे।
ये सब हो सकता है। मतलब देखिए अभी क्लियर कुछ नहीं है, लेकिन इतना सारा चीज़ जो है ये हो भी सकता है कि अगर आप कोई भी वीडियो बना रहे हैं तो सबसे पहले अब आपको गवर्नमेंट से पहले अप्रूवल मिलेगा, फिर आप उस वीडियो को अपने सोशल मीडिया में डाल सकते हैं, ऐसा भी हो सकता है। या फिर दोस्तों यहाँ पर क्या होगा कि एक ब्रॉडकास्ट एडवाइजरी काउंसिल बनाया जा रहा है जो आपको पूरा प्रॉपर गाइड करेगा और आपको देखेगा, पल पल आपका खबर रखेगा कि अपने चैनल पर आप क्या कंटेंट डाल रहे हैं, क्या बता रहे हैं लोगों को, क्या नहीं सिखा रहे हैं, नहीं बता रहे हैं, सब कुछ आपको देखा जाएगा। और अगर आप गवर्नमेंट का कोई भी रूल को उल्लंघन कर रहे हैं, जो कि अभी ब्रॉडकास्ट बिल जब आएगा तो पूरा क्लियर हो जाएगा क्या क्या नियम है। अब उन नियमों का अगर आप कुछ भी उल्लंघन करते हैं तो आपका कंटेंट को क्या करेगा गवर्नमेंट, गवर्नमेंट का हाथ में पावर रहेगा कि वो रिमूव कर सकता है। अभी तक क्या होता था कि यूट्यूब के कम्युनिटी गाइडलाइन को हम लोग जब खिलाफ करते थे कोई काम तो यूट्यूब हमें स्ट्राइक देता था, लेकिन अब गवर्नमेंट के हाथ में भी एक पावर हो जाएगा आपके कॉन्टेंट को उड़वाने का। अगर वो चाहे तो आपका वीडियो तुरंत यूट्यूब से हटा देगा, चाहे वो कोई भी सोशल मीडिया हो, फेसबुक, इंस्टा, कोई भी, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट के हाथ में होगा, आपको उस, उनके रूल के हिसाब से ही चलना है। साथ ही यहाँ पर क्या है कि अगर आप बार बार कोई कम्युनिटी को वायलेट कर रहे हो, जो कि ब्रॉडकास्ट बिल है, जो गवर्नमेंट का रूल है, उसको अगर वायलेट कर रहे हो तो आपके चैनल को भी बैन किया जा सकता है, ठीक है, आपके चैनल को ही सीधा उड़ाया जा सकता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर क्या होगा कि अब क्या होगा कि मान लीजिए आपका सोशल मीडिया में अच्छा खासा फॉलोअर है, तो हम लोग क्या करते हैं, प्रमोशन करते हैं। तो अगर आप किसी भी प्रकार का प्रमोशन करोगे तो उसमें भी गवर्नमेंट आपको देखेगा कि आप प्रमोशन का जो पेमेंट आ रहा है उसका आईटीआर फाइल कर रहे हैं नहीं, जीएसटी प्रॉपर फील कर रहे हैं या नहीं, या फिर आप कोई बैटिंग साइट का सट्टा का अगर प्रमोशन कर रहे हैं तो क्या है नहीं है, सब कुछ खबर रखेगा। तो ये सारा चीज़ अब सोशल मीडिया पर लागू हो रहा है। रीज़न यही है दोस्तों कि सोशल मीडिया आज के डेट पे एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है जहां पर लोग किसी भी मुद्दों को लेकर के बात करते हैं। यहाँ तक कि दोस्तों बहुत सारे न्यूज एंकर है जिसके बारे में हम लोग जानते होंगे, उन लोगों ने भी अभी यूट्यूब पर चैनल वगैरह खोल लिया है। पहले वो लोग न्यूज़ चैनल में काम करते थे। तो मतलब सोशल मीडिया आज के डेट में बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है और गवर्नमेंट का पता है कि सोशल मीडिया से भी बहुत कुछ हो सकता है, तो इसीलिए ये सब सारा रूल आ रहा है, तो गवर्नमेंट इसमें पूरा खबर रखेगा। तो दोस्तों जब भी ये ब्रॉडकास्ट बिल आ जाएगा तब प्रॉपर मैं एक पूरा वीडियो बनाऊंगा जिसमें बताऊंगा इसमें क्या क्या नियम आ रहा है, नहीं आ रहा है। बाकी अभी जितना कुछ मोटा मोटी नॉलेज था वो आप लोगों के साथ मैंने शेयर कर दिया। बाकी बहुत बुरा न्यूज़ है। अब जो है फ्रीडम ऑफ स्पीच जो होता है, जो हम लोग खुल के किसी भी मुद्दे पे बात करते थे, उसमें अब लगाम लग जाएगा, तो कहीं ना कहीं गलत ही हो रहा है। बाकी देखते हैं जब तक आता है, बाकी देखते हैं कब तक आता है। जब आएगा तो मैं एक फुल वीडियो बनाऊंगा। बाकी आप लोग अपना राय कमेंट में बताएं। बाकी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।